नमस्कार मैं हूँ दीप्ती शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूँ न्यूज 18 के हमारे स्खास कारिकरम भाग्यम में और भाग्यम के इस विशे सेग्मेंट में जहां पर आप हर रोज टारट कार्ट के तुरू जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है आज के दिन किस तरह के टास्क हमारे समक्ष आ सकते हैं और कौन सी गुड न्यूज हमारे पास होगी जिसे हम easily use करके guidance को follow करके अपने आज के दिन को बहतरीन बना सकते हैं और आप सभी जानते हैं कि हम यह सब कारे जो है वो numerology के नुसार टारट रीडिंग के थूँ एक से लेकर 9 मूलांक तक यह जातकों के लिए करते हैं तो कौन सी होगी आपकी reading या कौन सा होगा आपका मूलांक एक example देकर आपको बताती हूँ अगर आपकी date of birth है 16 यानि की 16 है तो एक और शी को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ाता है नंबर 7 तो 7 होगा आपका मूलांक और आज की तारिक है 23 मार्च 2024 आज की तारिक नंबर 23 दो और 3 को जोड़ेंगे जोड़ाएगा नंबर 5 पांच जिसके स्वामी है बुद्ध तो आज क्या impact होगा एक से लेकर नौमूलांक तक के जातकों पर हम जानेंगे लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही मज़ेदार बात आपको पता है कल्यूग में कुल मिलाके कुल साथ मुख्य चुरंजीवी बताए गए हैं और एक चुरंजीवी और भी है जिनका जिक्र जो है वो अलग से किया जाता है क्योंकि साथ जो चुरंजीवी उन्हें सब्त चुरंजीवी भी कहा जाता है तो आज मैं सभी के बारे में आपको नहीं बताऊंगी लेकिन हाँ एक विशेश चुरंजीवी के हम आज बात करेंग कहा जाता है उन्हें महावली हनुमान जी हनुमान जी कौन है अजरमर है वो भगवान शिव के जो हैं रुद्रवतार हैं साथी साथ इतने अधिक शक्तिशाली उर्जा में हमारे इस ब्रह्मांड में इस कल्योग में मौजूद हैं क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जब भगवान राम अपने सभी को लेकर जितने भी आयोध्यावासी थे सब को लेकर जब वापस पैकुंट की और लोटे तो उन्होंने हनुमान जी को यहां पर रखा उन्होंने कहा कि कल्यूग में भक्तों को आपके मार्ग दर्शन की जरुरत होगी तो कहीं ना कहीं आप यहीं रुकें औ और उन्हें अजर अमरोने का आशरवाद भी प्रदान किया माता सीता ने तो ऐसे में भगवान जो हनुमान है वो साक्षात कल्यूग में हैं आपने देखा होगा कि जब भी हम सुन्दरकांड का पाठ करते हैं या उनकी कोई उपासना करते हैं तो एक आसन अलग से हनुमान जयान देते हैं लेकिन वास्तविक्ता यह कि हनुमान जी हर उस भक्त की रक्षा करते हैं हर उस व्यक्ति की रक्षा करते हैं और उनका मार्ग दर्शन गुरू की समान करते हैं जो कहीं न कहीं परमात्मा को वास्तविक रूप से पाना चाहता है परमात्मा को पाने के लिए उसके मन में कोई सिद्धी प्राप्ती या अपना एहंकार या अपने आपको बढ़ार चड़ा कर बताना नहीं है बल्कि वास्विक्ता में परमात्मा को पाने का उसका एक अपना अंदर की उसकी इच्छा है भावना है और उसके लिए उसे कोई विशेश उपाय या विशेश अनुष्ठान जाप तपस्चा करने की आवशकता नहीं है केवल और केवल अपने हिर्दय को निर्मल निरंतर निर्मल बनाना और परमात्मा को सब कुछ अपना से रेंडर कर देना आवशक है तो ऐसे में जो हमारे चिरंजीवी हैं सबसे मुख्य जो हमारे हनुमान जी हैं वो हमेशा ऐसे भक्तों की सुरक्षा करते हैं और एक गुरू रूप में हमेशा उन्हें मार्गदर्शन देते हैं इस विशे में हम आगे वाले एपिसोड में और बात करने वाले हैं लेकिन चुकि आज का दिन बहुत महत्पूर है क्योंकि कल होली आ रही है तो ऐसे में इन चिरंजीवी के बारे में जान लेना इसलिए भी आवशक है क्योंकि बहुत सारी लोग जो है वो इसी समय पर होली का जो समय होता है उस समय का दुरूपयोग भी करते हैं लोगों के लिए तो ऐसे में अगर आप इन चिरंजीवी यानी के हमारे हनमान जी की उपासना करते हैं उनके कवच का पाठ करते हैं तो वह कंप्लीटली आपको वह सुरक्षा देंगे जो आपकी जिंदगी में आपको ह अध्यात्मिक, आर्थिक, समाजिक, शारिरिक, मानसिक, भावनात्मक हर तरह से आपको सुरक्षित करेंगे आए बिना देर के अपने कारिकरम की हम आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि मूलांक एक के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइद कर रहे हैं आज 23 मार्च तो हजार 24 के लिए और मूलांक एक के लिए हमें कहा जा रहा है, आज थोड़ा स्ट्रगल होता दिखाई दे रहा है मूलांक एक के जात्म के लिए, कहीं न कहीं भटकाव की स्तिती आ रही है, जो लक्षि है जिसे ब्राब्द करना है उसके बीच में भटक जाएंगे, तो आप एक स्टूडेंट हैं और अपने पृतियोगी परिक्षाओं के तयारी कर रहे हैं, तो जादा खेल में पढ़ने किया, मुबाइल फोन्स किया, स्क्रीन टाइम की बहुत जादा आपको लाल सा नहीं रखनी चाहिए, अगर ऐसा आप करते हैं तो आप अपने जो आपको करती है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, आज के दिन आपको अपने इष्ट देव का जो है, वो आपको उनकी उपासना करनी है, उनके स्त्रोत्र का पाठ करना है, और साथ ही साथ कवच का पाठ भी जरूर करें, आपका दिन शुभू आईए जानते हैं, मूलांक 2 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, 23 मार्च 2024 के लिए, और मूलांक 2 के लिए हमको कहा जा रहा है, King of Pentacles का कार्ड है, आज के दिन एक व्यक्ति जिनने आप बहुत मानते हैं, फादर लाइक फिगर, या आपके बड़े भाई भी हो सकते हैं, आपके बास भी हो सकते हैं, कि आपके जिन्दगी का ऐसा कोई महत्पूर्ण व्यक्ति, आज आपकी साहता करने वाला है, आज के द अगर किसी प्रकार की परेशानी महसुस होती है, तो आपको क्लियर का जा रहा है कि यहाँ पर जो डॉग एक फिगर आया है, जो आपको क्लियर कह रहा है कि यह मित्रों के साथ आज आपको सपोर्ट मित्रों का मिलेगा, और कहीं न कहीं अगर आप अत्य दिक तब भी तो आज के दिन आपको काल भेरव की उपासना करने चाहिए उनके काल भेरव अश्टक का पाथ जरूर करना चाहिए आपका दिन शुबो आईए जानते हैं मूलांक 3 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 23 मार्च 2024 के लिए और मूलांक 3 के लिए हमको कहा जा रहा है आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिने वो बहुत अच्छा है आपका समय बदल रहा है अभी तक जितने स्ट्रागल्स जो परेशानी आपने देखी अब आप उससे ओवरकम कर रहे हैं गुरु करपा बनी हुई है ताइम चेंज हो रहा है कुल मिला के आज का दिन जो है काफी कुछ बदल जाएगा आज के दिन चो आपकी इस्तिती है वो सुधर रही है और सही मार्ग की तरफ आप बढ़ रहे हैं आपका दिन शुभो आई ये जानते हैं मूलांक 4 के लिए हमें परमात्मा आज यानि की 23 मार्च 2014 को आज क्या गाइड कर रहे हैं और मूलांक चार के लिए हमें गाइड किया जा रहा है दो कार्ड जाएं हैं दमून एंड काप्स चुकि यहाँ पर मून का कार्ड है तो बहुत जाद आपको इमोशनल होता दिखा रहा है लेकिन कहीं न कहीं आप उन चीजों से ओवरकम भी करेंगे आज थोड़ी परिशानी आ सकती है कोई ऐसी खवर मिल सकती है जिससे आप बहुत जादा एमोशन फील करेंगे आपको लगेगा सब कुछ छोड़ दो बस अब हो गया लेकिन कहीं न कहीं आप इस परिस्तिती से अपने आपको समहाल भी लेंगे और शाम होते होते तक आप काफी हद तक जो है पॉज हेल्थ का ध्यान रखना है और साथ ही साथ इस्पेशली मेंटल और इमोशनल हेल्थ का आपको आज ध्यान रखना बहुत जरूरी है आपका दिन शुबहों आए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 मार्च 2014 के लिए आज क अकेले नहीं है परमात्मा की दिवे करपा आपके उपर बनी हुई है विशेश तोर पर मा भगवती की करपा आपके उपर बनी हुई है जब डिवाइन एनरजी कनेक्टेड होती हैं तो आप अकेले नहीं होते हैं और आप निर्बल नहीं होते हैं आप बहुत शक्तिशाली हो जाते हैं अब मैं physically formation की बात नहीं कर रही शक्तिशाली होने की बलकि भीतर से as a soul आप बहुत जादा आपकी willpower आपका determination बहुत strong हो जाता है जो चीज़ें आप सोचते हैं करने की जो ठानते हैं उसे आप पूरा कर पाते हैं तो आज वैसी ही आपकी उर जाए हैं आज आपकी willpower बहुत strong रहने वाली है जो भी चीज़ों को आप ठानेंगे उसे achieve करके ही दम लेंगे तो कुल मिला के आज का दिन अच्छा है इसका कर आई जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 मार्च 2024 के लिए और मूलांक 6 के लिए हमें गाइड किया जा रहा है तो चांपरिंस का आपको क्लियर कहा जा रहा है positivity और negativity के बीच का द्वन्द है ऐसे में अपने आपको छोड़ दीजे surrender कर दीजे whatever is going to happen is going to happen for a good reason इस बात को आपको ध्यान में रखते हुए completely surrender आज कर देना है यकीन मानिए हमेशा धर्म और सत्य की ही विजय होती है आपका दिन शुभो आईए जानते हैं मुलांक साथ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गयाड कर रहे हैं आज 23 मार्च 2014 के लिए और मुलांक साथ के लिए हमें आज गाईड किया जा रहा है हमसे का जाए तो फोर अस्वार्ट का कार्ड है आज का दिन आप थोड़ा दुखी मैसूस करेंगे अकेला पना आपको लगेगा लगेगा कि दिल दुखा है आपका आपने जिन लोगों पर ट्रस्ट किया था आज आपको कहीं ना कहीं उनसे धोखा मिल सकता है या ऐसी कोई खबर आपको प्राप्त होगी जहां आपको बहुत ज्यादा हर्ट होगा तो आज आप जो दुखी मन में रहने वाले हैं तो इमोशनल बहुत ज्यादा रहेंगे ऐसे में कोई भी महत्पूर्ण डिसिजन आपको आज नहीं लेना है जितना ज्यादा हो सके में स्ट्रीम ऐस लखें आपका दिन शुभोग आईए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 मार्च 2024 के लिए और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है आज के दिन आप पूरी शिद्धत के साथ अपने लक्ष को प्राप्त करने में जुट जाएंगे आज लक्ष को पाने के लिए आप साम दाम दंड भेद हर प्रकार की प्रक्रिया को आज आप अपना सकते हैं तो परमात्मा गाइड कर रहे हैं कि आज कहीं न कहीं जो आपका पैशन है वो आपकी जीत दिलाने में आपकी साहता कर सकता है बशरते कि आप धर्म के साथ हों किसी भी प्रकार का नेगेटिव मैनिफेस्टेशन आप ही के लिए भविश्य में नुकसान दैक हो सकता है इस बाद का विशेश ध्यान रखें आपका दिन शुभो आईए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 23 मार्च 2014 के लिए और मूलांक 9 के लिए हमको कहा जा रहा है 9 of swords का कार्ड है लकी नमबर है आपका नमबर 9 आपको कहा जा रहे हैं कि आज के दिन आप बहुत जादा डिप्रेसिव स्टेट में रह सकते हैं क्योंकि बैक बाइटिंग हो सकती है कहीं न कहीं शडियंतर के शिकार हो सकते हैं विरोधी आपको परास्त करने की कोशिश कर सकते हैं शत्रु आज हावी होने की कोशिश करेंगे ऐसे में बहुत जादा जरूरी है कि थोड़ा सा सतर करें चोकने रहें और अपने आसपास की परिस्तितियों को ध्यान में रखते वे कोई कारे करें आज के दिन जितना जादा आप देवी मा की उपासना करेंगे आप देवी के परष्ट रूप से कहना है कि आपकी सहाइता करें अगर आप मंदिर नहीं जा पा रहा हैं तो आपको घर में रहेकर आपको उनका श्त्रोथ रहा उसका पाठ करना है और अपने वेल बींग के लिए अपनी सहायता के लिए उनसे मांगना है प्रार्थना करनी है आपका दिन शुभू तो दोस्तों यह थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांग तक की हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें स्वस्त रहें आप सभी का मंगल हो मिलूंगे आ आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम है कि अगर्णे कि अगर्णे करते हैं